स्वागत है सभी बच्चों का आज की बहुत सुंदर पीपीटी में। मेरा मतलब सुंदर से ये है कि बहुत सुंदर बनी है, इसलिए मैं कह रहा हूँ। <laughs> बाकी ये भी है कि बहुत सुंदर सेंटेंस भी है, केवल सुंदर बनी ही नहीं है बल्कि बहुत अच्छे वाक्य भी हैं। स्वीकार करना, सुनना और भरना शब्द के देखिए अनुवाद किस प्रकार से किए जाते हैं, किस तरह से विभिन्न भिन्न भिन्न मतलब कॉन्सेप्ट में भरना शब्द की अलग अलग मीनिंग आएगी। तो यहाँ पर हम देखेंगे अभी कि कैसे उनका प्रयोग किया जाएगा। ठीक है, तो शुरू करते हैं वीडियो। है देखिए सुंदर, कितने सुंदर ढंग से ओपन हो रही है। तो यहाँ देखिए स्वीकार करना और सुनना और ये भरना, तीन कॉन्सेप्ट यहाँ पर आपको मिलेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। ये देखिए यहाँ पर देखो, एक मिनट, जैसे नहीं अभी एक्चुअली ये यहाँ पे दबा, अब सही है। असल में ये ओपन नहीं होता ना, ये चला जाए। आ तो जाता है मगर वो ढक जाता है, फिर वो जाता नहीं है। अब सही है, चलो ऐसे देख लेते हैं। पहले ऊपर का सेंटेंस देख लो। असल में ऊपर के सेंटेंस की वजह से प्रॉब्लम हो रही है, वो पूरा दिखता नहीं है, बट कोई बात नहीं है। देखिए लिखा, मैं आपका निमंत्रण स्वीकार करता हूँ। तो यहाँ पर स्वीकार करना का जो अर्थ लिया गया है वो एक्सेप्ट लिया गया है, I accept your invitation. तो यहाँ पर स्वीकार करना को एक्सेप्ट लिया गया, ठीक। इसके बाद है मैं तुम्हारी चुनौती स्वीकार करता हूँ। तो यहाँ पर भी स्वीकार करने का I accept your challenge. तो मैं तुम्हारा निमंत्रण स्वीकार करता हूँ, I accept your invitation, और मैं तुम्हारी चुनौती स्वीकार करता हूँ तो I accept your challenge. तो यहाँ पर स्वीकार करना का एक्सेप्ट और स्वीकार करना का एक्सेप्ट सेम मतलब यहाँ पर सेंस लिया गया है। अब यहाँ पर लिखा चोर ने अपनी गलती स्वीकार की, तो यहाँ पर गलती स्वीकार की तो यहाँ कॉन्फेस, यहाँ पर यही एक्सेप्ट नहीं होना चाहिए, यहाँ confess, the thief confessed his guilt. तो जब अपराध या दोष ऐसी गलती स्वीकार की जाती है तो यहाँ पर कॉन्फेस शब्द का यूज़ किया जाता है, ठीक है ना। तो यहाँ देखिए स्वीकार करने की मीनिंग चेंज हो गई। अब नेक्स्ट चलते हैं। मैं अब यहाँ स्वीकार, यहाँ अस्वीकार का सेंस है, जैसे मैंने उसका निमंत्रण अस्वीकार कर दिया, ठीक। अच्छा, तो यहाँ पर सेंटेंस तो पढ़ ही लिया होगा, ये देखिए, है ना, नहीं नहीं उल्टा हो गया, ये चीज़ है। तो मैंने उसका निमंत्रण अस्वीकार कर दिया। ऊपर वाला सेंटेंस थोड़ा पढ़ लें क्योंकि ये ऐसे उसमें पट्टी आ जाती सफ़ेद। चलिए कोई बात नहीं, अगली बार से इस बात को ध्यान में रख करके मैं पीपीटी बनाऊंगा। तो मैंने उसका निमंत्रण अस्वीकार कर दिया, तो यहाँ अस्वीकार का जो अर्थ है डिक्लाइन है। I declined his invitation, declined मतलब टाल दिया यानी अस्वीकार कर दिया। यहाँ अस्वीकार का अर्थ क्या है, रिफ्यूज्ड है। उसने मेरी मदद करना अस्वीकार कर दिया, तो he refuse to help me, तो यहाँ पर रिफ्यूज्ड सेंस आया। चोर ने अपनी गलती अस्वीकार कर दी, तो the thief denied his guilt, यहाँ डिनाइड आ जाएगा। तो देखिए यहाँ पर अस्वीकार करने की डिक्लाइन, यहाँ पर रिफ्यूज्ड और यहाँ पर डिनाइड। तो डिनाइड का मतलब होता है इनकार कर देना, अर्थात the thief denied his guilt. तो यहाँ पर आपका ये सेंटेंस बना। नेक्स्ट है देखिए, उसकी छुट्टी स्वीकृत हो गई है, तो he has been granted for leave. अब यहाँ पर स्वीकार करने को क्या किया गया, ग्रांटेड। सत्य को कौन स्वीकार नहीं कर सकता, तो he can not admit. अब यहाँ स्वीकार करने को क्या आ गया, एडमिट आ गया। मुझे तुम्हारा प्रस्ताव स्वीकार है, अब यहाँ प्रस्ताव स्वीकार है के लिए क्या है, एग्री टू। तो I agree to your proposal, मुझे तुम्हारा प्रस्ताव स्वीकार है। सत्य को कौन स्वीकार नहीं कर सकता, who can not admit of the truth. Admit के साथ preposition ऑफ लग जाता है। और उसकी छुट्टी स्वीकृत हो गई है, तो he has been granted for leave, अर्थात छुट्टी के लिए उसे स्वीकृति मिल गई है। तो ये पैसिव फॉर्म में बना है। तो यहाँ पर देखिए तीनों में बिल्कुल अलग अलग डिफरेंट कॉन्सेप्ट के साथ में यहाँ दिया हुआ। यहाँ स्वीकार करने का एग्री, जब आप किसी के प्रस्ताव से किसी की बात से सहमत होते हैं तो एग्री टू होता है। और यहाँ पर जैसे कोई फैक्चुअल कोई मतलब बात है तो उसको स्वीकार करने के लिए एडमिट ऑफ का प्रयोग है यहाँ पे, ठीक। और यहाँ पर देखिए ग्रांट, छुट्टी की स्वीकृत के लिए हमेशा ग्रांट का प्रयोग किया जाता है। तो ये डिफरेंट कॉन्सेप्ट में आपको ये तीन सेंटेंस मिले। अब नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पे। अब भरना शब्द के देखिए, भरना शब्द का यहाँ पर क्या है, घड़ा भरा हुआ है।
घड़ा भरा हुआ है तो the pitcher is full. भरने को यहाँ पर किस सेंस में लिया गया? फुल, भरने के सेंस में। जो यहाँ पर भरना लिखा हुआ है वो आपका फुल के सेंस में है, यहाँ पर फुल लगाई जाएगी मीनिंग। खाली जगह भरो, यहाँ पर जो भरना आया उसके लिए यहाँ पर क्या लिखा है? फिल लिया गया, फिल लिखा गया, खाली जगह भरो, फिल इन the blanks. और हॉल पूरा भरा था तो the hall was fully packed. सभी लोग बाकी अगर बोलने में कुछ आगे पीछे हो या कोई वर्ड ना समझ में आए तो यहाँ पर इंग्लिश पर भी ध्यान दीजिएगा क्या लिखा हुआ है। एक मिनट, चूँकि घूम गया यहाँ पर इमेज, चलिए कोई बात नहीं। तो यहाँ पर the pitcher is full यानी घड़ा भरा हुआ है, खाली जगह भरो यानी फिल इन the blanks. और हॉल पूरा भरा था तो the hall is fully packed. तो यहाँ पर देखिए पैक्ड, यहाँ तीनों में अलग अलग चीज़ें आई हैं, तो ये बहुत अच्छी चीज़ है समझने के लिए। नेक्स्ट चलते हैं, नदी लबालब भरी थी तो the river was full to the brim. जब लबालब भरी हो, बिल्कुल बाट से हो, यानी किनारे तक आ गई हो, मुंह तक भरा हो कोई चीज़, तो ब्रिम, सब ब्रिम माने किनारा होता है यहाँ पर। तो लबालब भरे होने का मतलब ये है कि the river was full to the brim. यहाँ पर ये चीज़ ली गई तो फुल टू the brim माने किनारे तक भरा होना। घाव भर गया है तो यहाँ पर घाव भरने में क्या लगा था? हील्ड अप, मतलब हील का मतलब होता है उपचार करना, स्वस्थ करना, है ना, तंदुरुस्त कर देना। तो the wound is healed up. तो यहाँ पर भरने की क्या लिखी है? हील्ड अप। यहाँ भरने की फुल टू the brim. और उसके मुंह में पानी भराया तो पानी, मुंह में पानी आ जाने को बिगेन टू वाटर कहते हैं। तो his mouth began to water, उसके मुंह में पानी आ गया कह देते हैं, या उसके मुंह में पानी भर गया कह देते हैं। तो यहाँ पर बिगेन टू वाटर शब्द का यूज करते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, उसका गला भराया। तो जब गला भराया उसको कहते हैं, तो यहाँ पर कहते हैं चोक्ड। जब his throat was choked. मेरा दिल भराया तो या तो आप ये कहिए कि I was moved, और ये कहिए I got emotional. कितने बेहतरीन सेंटेंस हैं और कितने बेहतरीन कॉन्सेप्ट के साथ हैं यहाँ पर। अब बताइए इतने बढ़िया सेंटेंस आपको कैसे मिले? अगर आप इनको ध्यान दें तो बहुत अच्छे सेंटेंस हैं और बहुत अच्छा यूज़ है। एक ही तरह के मतलब शाब्दिक अर्थ में आप english में बिल्कुल डिफरेंट कॉन्सेप्ट में कैसे आप सेंटेंस देख रहे हैं। उसका गला भराया, गला भरने में चोक्ड के शब्द का इस्तेमाल किया जाता है। दिल भराना में, मन भर जाना में मूव्ड, इस तरह से। और इमोशनल का यूज़ किया जा सकता है जब फीलिंग्स की बात हो तब, ठीक है ना। अब वह हमेशा मेरे कान भरता है, कितना बढ़िया सेंटेंस है, बहुत ज़्यादा यूज किया जाने वाला। वो हमेशा मेरे कान भरता है, he always poisons my ears. और पॉइजन my year का मतलब या पॉइजन वंस ईयर्स का मतलब होता है जहर घोलना, कानों में जहर भरना, किसी की खिलाफत करके उसके भड़काना। तो he always poisons my ears, तो पॉइजन को ही यहाँ पर वर्ब बना दिया गया है। वो हमेशा मेरे कान, अब देखिए भरना, ये इधर भी भरना, इधर भी भरना और इधर भी भरना, लेकिन मीनिंग सबकी यहाँ पे चोक्ड है, यहाँ पे इमोशनल है और यहाँ पर आपका पॉइजन वंस या my year है। कितनी अच्छी यहाँ पर अंग्रेजी आप पढ़ रहे हैं, कितने बढ़िया सेंटेंस पढ़ रहे हैं, ये ध्यान देने की जरूरत है फिलहाल। नेक्स्ट देखिएगा है, गाड़ी बहुत भरी थी, तो the train was over crowded, बहुत भरी थी। तो यहाँ से the train was over crowded, कितना बढ़िया सेंटेंस है, अक्सर बोला जाने वाला। यहाँ पर देखिए ये सेंटेंस, एक मिनट, फिर देखिए ये पट्टी ऊपर आ जाती है तो ये जाती भी नहीं है। चलिए वो तो चला गया, चिड़िया चली गई। <laughs> कमेंट करके बताया करो कि पीपीटी अच्छी बनी है और सेंटेंस कैसे है। कम से कम कमेंट करोगे तो अच्छा लगता है ना कि कंटेंट्स अच्छा लग रहा है, सेंटेंस बहुत अच्छे बने हैं और बने भी हैं और सेंटेंस अच्छे भी हैं। गाड़ी बहुत भरी थी तो the train was over crowded, तो यहाँ भरने के लिए आपका क्या होना चाहिए, ओवर क्राउडेड, गाड़ी भरने में। यह वाहन माल से वो भरा है तो this vehicle is overloaded. देखो अब ये गाड़ी भरी थी तो यहाँ बहुत भरी थी तो गाड़ी पैसेंजर ट्रेन की बात हो रही है, तो ये क्राउड से मतलब है, इसलिए ओवर क्राउडेड। ये माल से भरी हुई तो ओवरलोडेड, और ये सड़क हमेशा भरी रहती है तो this road is always congested. और कंजेस्टेड का मतलब यहाँ पर भी भीड़ से है। तो देखिए वहाँ भीड़ में गाड़ी में ओवर क्राउड हो गई, और यहाँ पर क्या है, कंजेस्टेड, बिल्कुल ये चूँकि भीड़ है तो यहाँ मूव कर रही होती है, मतलब सड़क हमेशा लोग उसमें चलते रहते हैं लेकिन एकदम जगह नहीं होती है चलने की, तो this road is always congested. कैसे अलग अलग प्रयोग यहाँ पे बताए गए हैं। इतने बेहतरीन सेंटेंस, आपको तो इन्हें लिख लेना चाहिए। इतने अच्छे सेंटेंस यहाँ पर दिए गए हैं और भरने शब्द में किस तरह से यहाँ पर अंतर दिया गया है, बहुत अच्छे सेंटेंस हैं। अब देखिए सुनना शब्द को कितने अलग अलग तरीके से यहाँ बताया गया है। बहरे सुन नहीं सकते तो the deaf can not hear. Deaf का मतलब बहरा होता है, लेकिन जब उसके आगे दा लग जाता है तो वो एक बहुवचन संज्ञा का बोध कराता है। तो the deaf का मतलब फिर हो जाता है बहरे लोग, तो यहाँ हो जाएगा the deaf can not hear. तो यहाँ पर देखिए सुनने शब्द को क्या लिया, हियर लिया। ठीक है, ध्यान देते रहिएगा जरा। मुझे ध्यान से सुनो तो लिसन। अब यहाँ पर देखिए ध्यान से सुनो, इधर सुनना, इधर सुनने के क्या है, इधर सुनने को हियर है, इधर सुनने को क्या है, लिसन है। मुझे ध्यान से सुनो तो यहाँ लिसन टू मी, वैसे ये पर्याप्त होता है, लेकिन चाहे तो आप केयरफुली लगा सकते हैं। तो लिसन टू मी केयरफुली लोग कह देते हैं, लेकिन लिसन का मतलब ही होता है ध्यान से सुनो, इसलिए लिसन टू मी पर्याप्त है। दूसरा है वह किसी की नहीं सुनता। अब देखिए किसी की नहीं सुनता तो he doesn't care for anybody. यहाँ केयर शब्द लिया गया सुनने के लिए, लेकिन कोई पूछे कि केयर माने सुनना होता है क्या, तो कौन कहेगा, कोई नहीं कहेगा। यही कहेगा आदमी कि केयर माने ध्यान देना होता है। तो उसका वही मतलब हो गया ना कि he doesn't care for anybody, अर्थात वो किसी की परवाह नहीं करता, यानी किसी की नहीं सुनता। तो ये देखिए कितने बढ़िया सेंटेंस, मुझे तो अच्छे लगते हैं, तुम लोग पता नहीं कैसे, हाँ कितने अच्छे सेंटेंस यहाँ पर है। एक बार इसको ऐसे कर दें, उसने मेरी प्रार्थना नहीं सुनी, है ना, तो he didn't pay heed to. अब पे हीड माने ध्यान देना होता है, तो यहाँ पर वही है कि उसने मेरी प्रार्थना पर ध्यान नहीं दिया, तो he didn't pay heed to my request. अब देखिए यहाँ पर सुनने को क्या लिया गया है, पे हीड टू, ठीक, ध्यान देते रहिए। उसने मेरी बात अनसुनी कर दी। अब सुनना या अनसुनी करना वो दोनों एक दूसरे के हैं उल्टे, लेकिन बात सुनने ना सुनने की है, इसलिए यहाँ पर ये सेंटेंस लिया मैंने। उसने मेरी बात अनसुनी कर दी, तो यहाँ पर he turned deaf ear to, और turn deaf ear to का मतलब होता है अनसुनी करना। इडियोमेटिक यहाँ पर सेंटेंस बना हुआ है, he turned a deaf ear to me, तो यहाँ पर हो जाएगा he turned a deaf ear to me. तो यहाँ पर देखिए अनसुनी करना का अर्थ है, और ऐसा सुना जाता है। देखिए कहा ऐसा सुना जाता है, लेकिन ऐसा सुना जाता है में क्या लिखा है, it is said. और it is said माने क्या होता है, ऐसा कहा जाता है। क्योंकि जब कहा जाता है तभी तो उसका अर्थ निकलता है कि ऐसा सुना जाता है। ऐसा सुना जाता है हमें it is here नहीं लगाना चाहिए, ऐसा सुना जाता है तो it is said होता है, यानी it is said माने ऐसा कहा जाता है, जब कहा जाता है तभी तो सुनाई देता है। तो it is said, और सेंटेंस क्या है, ऐसा सुना जाता है कि जैसा करोगे वैसा भरोगे। तो it is said that as you sow so shall you reap.
पूरा सेंटेंस देखिए, क्योंकि वो ब्रश वाला जो ब्लॉक होता है लेने पे ये छिप जाता है। फिलहाल यहाँ पर it is said, ऐसा सुना जाता है कि जैसा करोगे वैसा भरोगे, तो it is said that as you sow so shall you reap. अब ये बाद में तो कहावत लगी हुई है, उसमें ये प्रोवर्ब लगी हुई है, तो उसको समझना है यहाँ पर। बाकी सब देखिए बेहतर। अब यहाँ पर क्या लिखा, उसने मुझे कल एक रात बड़ी अच्छी कहानी सुनाई। अब यहाँ सुनाने को क्या आया है, यहाँ सुनाने को टोल्ड आया है, कहानी सुनाने में टोल्ड। उसने मेरी एक ना सुनी। अब he didn't pay a little attention to me, उसने मुझ पर जरा ध्यान नहीं दिया। तो जरा सा भी ध्यान नहीं दिया मतलब मेरी एक भी सुनी नहीं, मेरी एक बात की तरफ ध्यान ही नहीं दिया, एक भी ना सुनी। तो he didn't pay a little attention to me, है ना। और हमने कल एक जोर की आवाज़ सुनी, तो we heard है, we heard a loud noise yesterday. यहाँ पर सुनने को हियर्ड किया गया है, कॉमन यूज है, लेकिन यहाँ पर एक न सुनी को didn't pay a little attention यहाँ पर। और उसने मुझे कल रात एक बड़ी अच्छी कहानी सुनाई, तो वहाँ सुनाने को क्या होगा, टोल्ड होगा। तो इस तरह से यहाँ पर ये चीज़ कितनी बेहतरीन निकल कर के आती है। अब अंत में आपको thank you so much for watching this video. बहुत बहुत धन्यवाद आपको। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें जो बच्चे न किए हों, और लाइक ज़रूर करें वीडियो को। और फिर मिलते हैं इसी तरह से अगले वीडियो में। तब तक के लिए शुभकामनाएं, शुभ रात्रि, जय हिंद, जय भारत।